विल्कम टू यूनिक कलासर जॉब डिबी जी देखे हमारे पास रेकुरेंश रिलेशन या फिर रेकुरेंश फॉर्मूला राइट अब मैं आपको बता दू रेकुरेंश फॉर्मूला पर आपको देखे यह मेरे पास चार प्रशन है 1 2 3 4 तो मैं इन चारो प्रशन को क्या कर हांगा सौल्ब करने वाला हो सबसे पहले को नमबर 1 तो देखे हैं आपको यहां पर कोशन कंबर 1 का हम प्रूफ देखते हैं को देखें To apare देखे तो आप कोशन क्या चीज भी ओन यॡडड़ मतलब हो चुका वी लो डड़ बिन डयर मतलब हम जानते हैं कि यह formula जानते, कौन formula तो देखे, n का मान 0 से लेकर infinity यह summation, आपको t का power n, factorial n, hnx, ऐसा formula बराबर आप जानते, e का power 2xt, minus ka ta square, generating function आप पर होंगे, नई पर है, वीडियो का link आप आपको description में दे देंगे, i button से भी देख सकते, description में आपको total videos का link मिलने वाला, यहां से आप देख ल differentiation करे, यह कैसे आया, वहाँ पर आपको है, differentiation with respect to the x, x के respect में क्या करते है, differentiation करते है, धियान से देखिएगा, कोई मुश्किल आपको नहीं होने देंगे, यहां पर जो लिखा हुआ है, n का मान 0 से infinity, और यह t का power n है, factorial n है, मैंने बोला, x के respect में कर रहा हूँ, मता यह x के यहां पर आप मुझे बताएए, क्या x वाला यह है, यह तो कहनी खतम इनकी, इसकी बात करिए, 2, आप इस गुरा में लिखना है इसको, तो 2, t, x का 1, into में, जो आपको यह है, similarly उसको लिख दीजे, इसका तो exponential का वही चकर होता है, हाँ, बिल्कुल वही चकर होता है, जो आ इन का मान, 0 से infinity, यह t का power n, यह factorial n, यह h का power n, x, और यहां पर देखिए, यह तोटी लिखा हो है, इसमें आपको दिखकर नहीं लेना, यह तोटी लिखा हो, आप चलिए, इसे, अच्छा है, इसे हम लोग ऐसा कर देते हैं, इसका तोटी को बाहर रहने देते हैं, रहने दे होता है, यह formula होता है, इसका formula क्या होता है, summation, in command, zero, infinity, t का power n, और बट्टा में जो चलता है, फैक्टोरियल n, और यहां पर आपको h n x, यह formula होता है, इसका, मैंने इसका formula यहां पर बठाल दिया, देखिए, यहां पर जो चीज लिखा हो हो ना, इसे हम similarly लिखेंगे, अभी तक इसमें कोई छेरचार नहीं किया ठीक है इसको अभी सिमिलरली लेकर चल रहे है एच का पावर एच इन डेक्स अब देखें यहाँ पर यह टू टी है न टी को अंदर भेज दीज़ेगा न और यह टू को अब बाहर रखेगा तो यह समेशन दिखाईएगा यहाँ पर इन क क्यों कर रहे तो मैं आपको बता दू हमें जो t का power in कभे मिलेगा आपका जवाब होगा जब in के जगा पर क्या होगा in होगा तो चलिए यहाँ पर आपको क्या लिखेंगे यह वाले पार्ट में जो गुना में है h का power h dash in x और यह factorial in है तो factorial in मतलब divide में और यहाँ पर देखिए यह 2 और यहाँ पर देखिए मैंने पूछा यहाँ पर आपको t का power in कभ मिलेगा तो आपका जवाब होगा जब n के जगा पर हम n-1 डाले कितना डाले इन के जगा पर कितना रखे n-1 ठीक है n के जगा पर n-1 ठीक है तो मैं आपको क्या कर दूँ यहां पर N के जगा पर N-1 पुट कर देखिया, हाँ, आप बिल्कुल N के जगा पर N-1 पुट कर देज़े और यहां, अच्छा, X है तो X गुना में लिखेंगे ना, यहां पर N-1 यह तो आपका कहानी खत्म, इसी तो हम इकवेटिंग किये ना, यह T के पावर N से और यह देखिये, नीचे फैक्टोरियल N है ना यहां पर आपको N-1 लिख देना है और आप देखिये, यहां तक पहुच चुके हैं हाँ, बिल्कुल, और यहां पहुचने के बाद आपको क्या करना, अच्छा, यह फैक्टोरियल N लिखा हुआ, क्या है फैक्टोरियल N, यह दोनों आपका कैंसील होने के लिए बेताब है देखिये, इच डैस चलेगा, इन एक्स और नीचे देखिये, फैक्टोरियल N है न, इन बाहर करिये इसको N-1 कर दीजे, यह 2 कर दीजे, यह आपको H N-1 और यह आपको X बट्टा में जो चलेगा, फैक्टोरियल N-1 यह दोनों भाई सब कैंसील, अच्छा, यह चीज क्रोस गुना करेगा तो यह इनके गुना में होगा हाँ, बिल्कुल आप इसके गुना में लिख सकते है, H-N बराबर में 2N और यह H N-1 इन 2 का X यह पहला वाला प्रूफ हो गया, क्या हो गया पहला वाला, प्रूफ हो चुका है, देखिये पहला वाला मैं आपको दिखा दू, कहा था, यह था, यह प्रूफ हो चुका है, मैं अब दूसरा वाला को प्रूफ करने वाला हूँ, H-N प्लस 1 यह चीज़ वाले को, तो मैं आपको दूसरा बिल्कुल आसान है, कोई बरी बात नहीं है, तो मैं आपको दूसरा कुशन यह यह ज्यादा फैमस है, यह भी काफी ज्यादा फैमस है, आगे हम लोग इस्तमाल करेंगे, तो इसका भी इस्तमाल होने वाला है, देखे, आप याद रखे, यह रेकुरेंस फ़र्मूला 2 है, मैं आपको बता दू, यहाँ से आसानी तो सॉल्फ कर सकते हैं, वी नो डेट गिए इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है, इससे पहले हम इसको जानते हैं, यहाँ पर देखे, यह इनफिनिटी, मतलब आपको जो इन का मान जो चलेगा, सिग्मा, एंड इनफिनिटी, यह minus का T square दिन देखिया आपको अब इसका differentiation खेलना है आप लिखेंगे यहाँ पर differentiation with respect to the T किसके respect में T के respect में देखें T के respect में कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको यह summation in command 0 और यह आपको infinity यह T के power n है न इसमें आपको tension नहीं ले न यह इन गुना में आजाएगा इन गुना में आएगा T का power n-1 नीचे में factorial n भाई इन के respect अच्छा यह इन आपको लग रहा या नहीं लग रहा इन देखिये इन के respect में कर रहे हैं इन गुना में और T का power जितना होता power उतना में से हम लोग क्या करते हैं माइनस कर देता है और यह इजद के साथ HNX को लिख दीजे यहाँ पर इस वाले पार्ट में क्या करेंगे भाईया तो इस वाले पार्ट में आप लिखेंगे similarly लिख दीजे और इसका हम लोग ऐसा कर लेते हैं यह ना यह गुना में यह 2 इन का मान जीरो इनफिनिटी देखें यह एन टी माइनस वन है तो आप लिख दीजे इन टी इन माइनस वन बट्टा में फेक्टोरियल इन चलेगा ठीक है अब देखें मैं बता दू यहाँ से आपको HNX है इसे भी आप लिख दीजे अब आपको जो है यह टू एक चीज है यह दोनों को गुना कर लिजे इसको इसके इसको इससे आप लिखेंगे E का पावर अचा पहले तो हम इसको लिख देते ना इसको पहले मैं एनेंज कर देता हूं दिखिए आपको सबसे पहले आप इसको ऐसा कर दीजे इसको लिख दीजे 2X यह वाला और यहाँ पर E का पा आगे आपको देखे मैं इसको स्क्रॉल करता हूँ अउपर की ओर देखे आपको यहां तक पहुंचने के बाद यह जो समेशन है वो चलेगा इन कमान जीरो से इंफिनिटी ओके आप देखें यह इन टी इन टी का पावर इन माइनस वन है बट्टा में फैक्टोरियल इन है यह है इसमें अभी तक मैंने कोई छेरचार नहीं किया कोई बड़ा ऐसा यह 2X है आप इसे 2X लिख दीजिए यह क्या लिखा हुआ आप बताईए न यह क्या लिखा हुआ नहीं समझ में आपको आएगा यह फार्मूला होता किसका फार्मूला जेनरेटिंग फंक्शन में यह बहुत जरूरत मतलब बहुत ज्यादा हमको इस्तमाल करना पड़ा तो इसलिए आपको मैं बता दू यह फार्मूला जो है आपको पक्का आपको प्रूफ कर लेना ठीक है मैं उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा कोई बड़ी बात नहीं है ट ग्राइब ठीक का मैं जीरो से आपको इंफिनिटी और आपको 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 बड़ीक में अपको आपको इश एन एकस यहां तक आपको मुश्किल नहीं होगा देखें मैं आपको बता दूँ यहां तक आपको आने के बाद क्या करना देखिय। अब शोटी शोटी मँझिल करीब है मतलब आप मंजिल करीब है इसका मतलब आपको जो है HNX चाहिए HNX के लिए आपको क्या करना पड़ेगा अच्छा equating करना पड़ेगा तभी HNX मिलने वाला है देखिए मैंने लिखा equating the coefficient equating the coefficient of T का power in किसकी बात कर रहे हैं अपन T के power in की बात कर रहे हैं इन के जगह पर हम लोग in plus one डालते हैं पहले से minus one ये can fill T का power in बनने वाला क्या बहुत है मैंने बोला इन की जगह पर in plus one डाल दे और जहां पर in होगा वहां पर in plus one पहुंचेगा चलिए चलिए भाई नेकी करने में दिक्कत क्या है यहां पर लिखे अच्छा ये ये समेशन की कहानी खतम कर यहां से वन बट्टा में in plus one इन के जगह पर in plus one अच्छा एक चीज़ है एक चीज़ है मैं आपको बता दू ना अभी तक तो हमने यहां पर पहुंचा ना इसमें छोटा सा और एक का पुशुरत दिखेगा और बनाने में भी इंट्रेस्टिंग आने वाला देखें कैसे तो देखें आपको यहां पर यह वाला पार्ट में आप इसको ऐसा लिख दीज़ें देखें समेशन जो चल ला इन का मान जीरो से इंफिनिटी चल ला है ना हां बिल्कुल चल ला भाई इंट्री का पावर और देखें यहां पर देखें यहां पर देखें यहां पर देखें यहां पर देखें यह समेशन जो चल ला है इनका मान जीरो धियान से देखेंगा यहां पर इसको जो है ना कुछ नहीं करेंगे बस छोटा काम वहां पर जो किये थे ना बस वही काम कर यह HNX और यह आप ब्रेकट तो डालेंगे ना HNX, यह देखें, यह माइनस लिखावा 2T, और ओ, यह T लिखावा था न, यह पावर आपको चला जाएगा, कहा आपको यहाँ, अच्छा, तो यह T का पावर क्या बन जाएगा, आपको इन बन जाएगा, न बन जाएगा, इन मैं इसको arrange कर दिया हूँ, ठीक है, तो मैं आपको बता दूँ, यह T का power का बन जागा, T का power in plus 1, देखे न, power जो है इसके गुनाक में आ जागा, तो power जूर जाता है, आप भी जानते, हाँ, बिल्कुल आप जानते, T का power in plus 1, अब देखे यह factor, अच्छा, यह summation हम यहाँ पर ल से लिख देता हूँ, बरिया से, तो देखे, मैं इसे बहुत अच्छे तरीके से लिख दूँगा, अब आपको गल्ती होने की जोरत नहीं होगी, देखे, मैं इसको summation, summation लिखना भूले गयते हैं, इसलिए, यहाँ पर आपको T का power in plus 1 बन जाएगा, और नीचे जो HNX, बस, यही छोटा सा गरवर हो जाता है, कभी-कभी होता है, मुश्किल नहीं है, अब मैं equating अप करेंगे, काम तो देखे, क्या फायदा होगा, equating the coefficient, मैंने लिखा, equating the coefficient of T का power in, मैं बता दूँ, यहाँ पर T का power in तम मिलने वाला है, जब आप N के जगा पर N plus 1 इसका 1, अच्छा, यह HNX है न, आपको HNX लिख देना है, लेकिन, लेकिन, इन के जगा पर N plus 1, यही तो मैंने बोला न, इन के जगा पर N plus 1 काम करेगा, ठीक है, चलिए, यह into का X काम करेगा, अच्छा, bracket X में डालते तो और बहतर दीखता है, यहाँ पर आपको N plus 1 में च कर रहा है, नहीं, हाँ, यह वाला HNX, अब क्या मिलने वाला है, अच्छा, यह minus का 2 है, अब बताएए मुझे, यह T का पावर मुझे N कब देगा, बात, यह मुद्दे की बात, T का पावर N कब देगा, जब आप बोलिएगा, इन के जगा पर N minus 1 डाल दीजेगा भईया, त बोला, T का पावर N कब देगा, जब N के जगा पर N minus 1 मिलेगा, यहां तक ठीक है, मनजिल करीब है, आगे पहुंचते है, यहां पर HN minus 1, मतलब N के जगा पर N minus 1, और N2 का X, यहां तक ठीक है न, को दिक्कत आपको नहीं होगा, मुझे उम्मीद है, चलिए, आगे मैं बता तो इसमें क्या कर लेना, अच्छा, यह आपको वन बता में फैक्टोरियल N बन चुका है, और यह आपको HN plus 1 into का X बना हुआ है, यह बराबर का 2X है, यह वन बता में फैक्टोरियल N है, यह HNX है, यह minus का 2, अच्छा, एक चीज़ है, यह फैक्टोरियल आपको N minus 1 है न, हम लोग इसको कैसे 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 क्या लिख सकते हैं, अच्छा, अब बाहर भी निकाल सकते हैं, दिक्कत नहीं चली न, मैं इसको अभी आईसा ही लिख देते हैं, दिक्कत की बात नहीं है, टू बता में फैक्टोरियल N minus 1, और HN minus का 1 into का X, देखे, अब आपको क्या देखने क कि ज़रूरत हैं, यहां से जो हैं, मैं ऐसा कर लेता हूं, अच्छा, एक चीज है, यहां पर सम में फैक्टोरियल N, फैक्टोरियल N दिख रहा है, आप इसमें से एक ऐसा चीज कॉमन ले ले क्या, देखे, मैं आपको बता दू, इसमें से इन बाहर कर लीजे, तो N minus 1 हो जा माइनस का 2 बता में, फैक्टोरियल N minus 1 पहले से मौझूद है, यदि यह मौझूद है, तो आपको कटने के लिए भी, देखे, न, कटने के लिए भी बैठा हुआ है, यह दोनों में से आप यह चीज कॉमन ले लीजेगा, और इसको काट दीजेगा, यह इन बचेगा ना, त इन टू का X, यह बरावर का 2X, और यह चीज कांसिल, कॉमन लेने के बाद भाई, कैंसिल आपका हो जागा, यहाँ पर 1 बच्टा N, और यह एच अन X, और यहाँ पर आपको माइनस का 2, यह आपको H N minus 1 इन टू का X, यह आपको मिल गया ना, हाँ बिलकुल यह आपको मिल ग मतलब H N plus 1 इन 2 का X बरावर में, यह 2X H N X, और यह माइनस का 2N, यह इन भाईया गुना में आजाएगा, आपको आप समझे रहे ने, यह चीज, N minus 1 इन 2 का X, देखिए, यह पहुंच चुके, लेकिन आपको दो तरीके से दिखाया था तो कोई दिकर नहीं, इसको अकेला कर solution बनाना आपके लिए काफी काफी आशान है, देखिए, मैं आपको बता दूँ, इसका जब हम solution बनाते हैं, मतलब proof देखते हैं, इसका proof, proof, तो आप यहाँ पर एक चीज जानते है, recurrence formula, अभी हम लोग जो देख चुके हैं, कैमा देख चुके बता ही, तो आपको 1, 2 अभी solve कर चुके formula, है न, solve किया न भी, हाँ, यह वाला 2 है, पहला वाला, तो देखिए, 1, 2 solve कर चुके न, तो पहला और दूसरा है, मैं क्या करता हूँ, equation, equation first, equation first, मतलब question number 1, हाँ, recurrence formula number 1 and formula number 2 की बात कर लेते, दोनों से हम ले लेते, तो formula number 1 क्या proof किये, h का, मतलब a dash लिखा हुआ h dash n x, और यहाँ पर 2 n h n minus 1, यह proof किये न, बिल्कुल, और दूसरा चीज़ जो proof किये थे, आप क्या proof किये थे, 2 x 2 x h n x, बरावर में, आप तो यहाँ पर confusion हो गया होंगे, यह कैसे भाई, यह वाला आचुका वहाँ पर, तो n plus 1 था, तो मैं आपको बता दू, आपको nothing tension ले यह दोनों का हम इस्तमाल करेंगे, यह चीज़ आपको, यह formula number 2 था न, यह है न भाई formula number 2, यहाँ पर से आप इसको, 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 इसको अकिला करेंगे, तो इसको इधर भेज देंगे न, तो आ जाएगा न, बिल्कुल, तो आप इसे equation माल सकते, equation 1 और इस equation 2, अब देखे कि यह 1, 2 का हम लोग क्या करेंगे, इस्तमाल करेंगे, मैं कहाता हूँ कि from equation, from equation 1-2, बोल दिया भाईया, अचा यह वाला 2 न, 1-2 कर दिया, इसको इससे घटा दिया, तो आप भी बड़ी खुजी के साथ आएंगे, फटा फट घटाना आप भी स्टार्ट कर देंगे, बिल् यहां पर आपको क्या मिला, बताइए मुझे, आप भी जानते हैं, ह का पावर डैस, ह डैस, एन एकस, और अचा यह चीज तो कैंसिल, इसको इधर भेज सकते हैं, तो आप इसको लिख दीजे, 2x, hn, x, ठीक है, और यहां पर आपको, ओ, यहां पर वापस से बराबर दिला चुका, मैं बराबर को मिटा देता हूँ, यहां पर मैं बता दूँ, यह माइनस है, तो माइनस तब यहां पर डाल दिजेगा, यह वाला माइनस, और यहां पर आपको जो है, hn, पलेस का, 1, x, यह आपका प्रूफ हो चुका, फाली, ठीक है, हमारे पास कोशन नंबर इसका चार नंबर में, चाउथा नंबर में जो प्रूफ करना है, वो था आपको, h का डवल डैस है, और, n, x है, और, माइनस का, 2, x, और, यह, h, डैस, n, x, पलेस का, 2, n, h, n, x, बराबर में, 0, देखे, यहां तक है, मनजिल करीब है, इसकी भी, इसकी तो बहुत छोटी है, दे देखे, आप हर्माइट equation आप जानते हैं, क्या जानते हैं, क्या, नहीं जानते हैं, तो मैं आपको बता देता हूँ, यह differential, differential, हर्माइट differential equation is, क्या जानते हैं हम लोग, यह जानते हैं, न, d2y बट्टा में, dx square, माइनस का 2x, dy बट्टा में, dx, पलस का 2ny, यह नहीं जानते ह तो इसके लिए आपको tension नहीं लेना मैं बता रहा हूँ देखे हरमाय differential equation जो होता है वो इस रूप का होता है आप भी जानते ये power dash है double dash है मतलब two time differentiation हुआ होगा मेरे दोस्त तो आप इसे आईसा भी लिख सकते है hnx is the solution of given equation ये equation इस equation का क्या है this equation या फिर above equation इवब मतलब उपर above equation मतलब क्या ये उपर वाले equation का क्या है hnx क्या होगा इक solution होगा मतलब आप इसको h power 2 है power 2 है मतलब double differentiation double differentiation कर दीजे ये minus 2x है ये single differentiation मतलब आपको h-nx और ये 2n y y के जगा पर क्या चीज़ है hnx देखे ये आपको क्या था बराबर का 0 ये ही आपको क्या था प्रूफ करना था हो चुका प्रूफ ठीक है